हरे क्रिष्टा तो आज के इस वीडियो में हम स्रवन करने जा रहे हैं पापांकुष एकादसी या पाशांकुष एकादसी जो समस्त पापों पे एक अंकुष लगाए तो अश्मिनमास के सुखलपक्ष की एकादसी है ये और ये एकादसी क्यूं महत्पूर्ण है ये हम से बताईए तो भगवान युजिष्ट्य महराज के प्रश्ण के संदर में उतर देते काते हैं कि रिपेंद्र जो भी इस एकादसी का पालंग करता है वह समस्त पापों से मुक्त हो जाता है और इस दिन जो कोई भगवान के पदमाप से रूप की पूजा करता है भगवान के लिए उसको एकादसी का बड़ा ही सकती और निष्ठा के साथ पालन और साथ साथ में उसको फिर रात्री भी जागरन करना चाहिए और भगवान बताते हैं कि जो पूरे संपूर्ण प्रत्वी पे जितने भी तीर्थ हैं उन तीर्थों में जाकर के स्थान करना भगवान दान करना उससे जो भी पुन्य मिल सकता है वो सारे के सारे पुन्य जो है मैजिक इस एकादस्यू करने से प्राफ्ट हो सकते हैं और भगवान फिर ये भी बताते हैं कि जो कोई भी इस एकादस्यू का पालन करता है वो उसको सहस्तर राजस्वी यग्या और सहस्तर असुमी य जाता है कि जैसे पापा को शेकादसी तो अगर जो कोई वर्स के किसी भी खादसी का फालन नहीं कर पाता रहा करने से नहीं करने से जो पाप लगता है तो इस पाप को यह कादसी जो है उस पाप को धो द्याल दिया तो एक कथा आती है बहली है कि कि किस प्रकार से वह नीरी प कारे कर रहा है तो उसे अंगिरारिसी मिलते हैं अंगिरारिसी उसे इस अशुन मास्क के सुखलेपक्स की कादसी को करने का सुझाव देते हैं तो वह जो भहिलिया था वह इस एकादस्टी का पालन करता है और फिर दो आदस्टी के दिन में समस्त पापों से मुक्त होता है वह भगवान के धाम को जाता है इस एकादस्टी के मात में यह भी बताया जाता है कि जो भी इस एकादस्टी का सक्ती के साथ पालन करता है उसके म भागवान के नाम का ज्यादा से ज्यादा संख्या में जब करें भागवान के श्रीवी ग्रहों का दर्सम करें आर्थी करें मंगलार्थी करें गौमाता की सेवा करें तुलसी महारानी की सेवा करें और भूल कर भी एकादसी के दिन में अन्न को ग्रहन ना करें किसी भी वस्ता में और जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो गीता भाग वस्तम का लाव करें हरे क्रिश्टा